Hello everyone, I am Ruby and welcome back to my channel Taramadhu ki Rasoi. तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा खास और बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है। स्पेशली आज मैं अपनी हाउस वाइफ्स, होम बेकर्स और उन सभी के लिए ये वीडियो शेयर कर रही हूँ जो कि हमेशा यही सोचती हैं कि काश वो भी मार्केट जैसी चीजें अपने घर में अपने हाथों से अपने बच्चों और अपनी फैमिली के लिए बना पाए। हम लेडीज, हम हाउस वाइफ्स फ्रेंड्स हमेशा इसी कोशिश में रहती हैं कि हम बजट के अंदर रह करके टाइम टू टाइम हर समय अपनी किचन को अपग्रेड करते रहें और इसके लिए हम तमाम साइट्स, बहुत सारे प्रोडक्ट्स को यूं ही सर्च करते रहते हैं। तो आज इसी तरीके के एक बहुत ही मल्टीपर्पज और बजट में रहने वाले अगारो के 25 लीटर OTG के बारे में मैं आपको कंप्लीट जानकारी, उसका पूरा रिव्यू, उसके सारे फंक्शन और उसमें आप कैसे क्या-क्या काम कर सकते हैं वो सारी डिटेल जानकारी दूंगी। बहुत दिनों से गाइस मेरे चैनल पर एक लगातार रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम आपके पास कौन सा OTG है, आप कौन सा OTG लेने के लिए सजेस्ट करती हैं और हम कैसे OTG के अंदर cake, pizza, ब्रेड और डिफरेंट टाइप्स की तंदूरी डिशेस बना सकते हैं। तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन भी मिलेगी और ये सारी डिफरेंट टाइप्स की recipes भी मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। तो ये है फ्रेंड्स हमारा अगारो का 25 लीटर OTG। OTG का मतलब होता है अवन, टोस्टर और ग्रिलर, और ये तीनों फंक्शन बहुत ही परफेक्ट तरीके से ये करता है।
तो देखिए कुछ इस तरीके की बॉडी में आता है हमारा अगारो का मार्वल 25 लीटर OTG।
ब्लैक कलर की इसकी बॉडी है और बहुत ही परफेक्ट साइज का ये आता है। और इसके अंदर जब हम काम करते हैं तो कुछ इस तरीके की लाइट जो है वो ऑन हो जाती है, जिससे कि अंदर जो भी बेकिंग कुकिंग हो रही है वो हमें इजीली दिख जाती है। एक नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली के लिए ये परफेक्ट साइज है फ्रेंड्स OTG का। मार्केट में तो बहुत बड़े साइजेस के और बहुत छोटे साइजेस के भी आते हैं, बट इस OTG में हाफ हाफ पाउंड के दो cake एक साथ, 20 से 25 कप cake, बड़े और मिडिल साइज का pizza और बहुत सारी तंदूरी डिशेस आप बना सकते हैं। और अगर गाइज मैं इसकी बॉडी साइज की बात करूं तो आगे से लगभग 18 इंचेस ये चौड़ा है। ये देखिए, नीचे से इसकी लंबाई अगर आप मेजर करेंगे तो केवल 12 इंचेस ही इसकी हाइट है और साइड में भी मैं आपको दिखाती हूँ ये 11 इंचेस चौड़ा है, तो काफी बड़ा भी नहीं है और परफेक्ट है आपकी किचन के लिए। और गाइज इसका जो सबसे अच्छा फीचर मुझे लगा वो है इसका आगे का ये हीट प्रूफ ट्रांसपेरेंट डोर। अब इसकी मदद से अंदर जो भी कुकिंग हो वो आप आराम से देख सकते हैं। कई बार क्या होता है फ्रेंड्स, हमने कोई चीज बेक होने रखी है बट हमारे अंदर पेशेंस नहीं रहता और हम बार-बार गेट खोल करके इसे देखते हैं। तो ऐसा करने से क्या होता है, अंदर का जो टेम्परेचर होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है और जिसकी वजह से जो बेक हो रही होती है चीज वो कभी-कभी ठीक नहीं बन पाती। तो इस तरीके से अब आपको बार-बार खोलने की जरूरत नहीं है, आप इसकी ट्रांसपेरेंट विंडो से ही अंदर की बेकिंग या कुकिंग देख सकते हैं।
तो देखिए गाइस, हमारे OTG के साथ ये कुछ इसके टूल्स या कहें एसेसरीज आती हैं। अभी एक एक करके मैं इनके नाम आपको बताती हूँ और इन्हें हम कहाँ कैसे यूज कर सकते हैं वो सारा डिटेल में एक्सप्लेन करती हूँ। इसकी एसेसरीज में फ्रेंड्स जो सबसे पहले है वो है हमारी ये ओवन रैक। इसको अपने OTG के अंदर इंसर्ट करके आप इसके ऊपर दो एक साथ हाफ हाफ केजी के यानी कि वन वन पाउंड के cake बना सकते हैं। मान लीजिए फ्रेंड्स आपको इसके ऊपर एक केजी का, डेढ़ केजी का, दो केजी का या तीन केजी का cake स्पॉन्ज बनाना हो तब भी आप सिंगल अपने cake टिन को रख करके इस पर बेक कर सकते हैं। ये देखिए मेरा ये जो बर्तन है वो 11 इंची का बर्तन है और आराम से आप इसके ऊपर रख करके अपना cake बेक कर सकते हैं। जो दूसरा हमारा मेन एसेसरी है वो है हमारा ये बेक पैन। इस बेक पैन के ऊपर फ्रेंड्स आप आराम से पिज्जा, कुकीज, पफ या खारी बनानी है तो वो बना सकते हो। कोई भी बेकिंग आइटम आप इस पे रख करके बेक कर सकते हो। ये तीसरी एसेसरीज है हमारा फ्रेंड्स ट्रे हैंडल। जब भी हम कोई चीज बेक करते हैं इसके अंदर तो वो सारी चीजें गर्म होती हैं, उसको बाहर निकालने के लिए हमें अपनी जो ये बेक पैन और जो ओवन रैक है उसको बाहर खींचना होता है, तो वो गर्म होती है, हाथ ना जल जाए, उसके लिए हमारी सेफ्टी के लिए ये हमारा ट्रे हैंडल दिया जाता है। इसी के साथ जो हमारी नेक्स्ट एसेसरी है वो है हमारी ये रोटेसरी रॉड। इसके अंदर आप आराम से नॉनवेज जैसे चिकन बनाना है तो वो बना सकते हो, कोई चीज आपको ग्रिल करनी है रोटेट करके तो वो कर सकते हो, स्वीट पाइनएप्पल बनाना है, ग्रिल्ड पाइनएप्पल बनाना है तो वो भी कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो एक स्क्रू दिया हुआ है दोनों ही साइड में, इसको जब आप खोलोगे तो ये बाहर आ जाएगा और जो भी चीज आपको ग्रिल करनी है उसको आप इसमें इंसर्ट कर दीजिए और फिर इसके बाद इसको डाल करके स्क्रू को टाइट कर दीजिए और इसके थ्रू वो आराम से इसमें होल्ड हो जाएगा। और फिर इन हुक्स के थ्रू हम अपने OTG में इसको इंसर्ट करेंगे और ये रोटेट हो हो करके हमारी बहुत ही परफेक्ट तरीके से बिल्कुल 360 डिग्री पर जो है ग्रिलिंग हो जाएगी। फ्रेंड्स जब भी आप रोटेसरी रॉड से काम कर रहे हो तो वो भी बेक होने के बाद, ग्रिल होने के बाद जो चीज़ है वो गर्म हो जाती है, तो इसको बाहर निकालने के लिए OTG से इस तरीके से एक रोटेसरी हैंडल भी मिलता है। इसकी मदद से आप आराम से इसे बाहर निकाल सकते हो, अंदर डाल सकते हो। और हमारे ओवन के साथ ही फ्रेंड्स आती है ये हमारी एक छोटी सी मैनुअल बुक। इसकी मदद से फ्रेंड्स आप इसके फंक्शंस, इसके सारे फीचर्स देख सकते हो और इसकी मदद से आपको इसको यूज करने में भी काफी हेल्प होगी। मैंने इसके सारी एसेसरी इसके बारे में आपको बता दिया है। चलिए अब इसके एक एक फंक्शन के बारे में जान लेते हैं कि ये जो तीन नॉब्स हैं वो क्या काम करती हैं और किस किस चीज में हमें कौन कौन सी सेटिंग करनी होती है। तो देखिए सबसे पहले तो हैंडल के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है कि ट्रांसपेरेंट इसका हीट प्रूफ डोर है, जिसे कि हम अंदर आराम से इसकी कुकिंग बेकिंग देख सकते हैं। इसी के साथ फ्रेंड्स नीचे एक रेड कलर की लाइट है।
जब भी आप इसमें कुकिंग करेंगे, इसको स्टार्ट करेंगे तो वो रेड लाइट ऑन हो जाएगी, लिटअप हो जाएगी और आपको इससे इंडिकेशन मिलता रहेगा कि हमारा जो OTG है वो काम कर रहा है। चलिए अब बात करते हैं इन तीनों नॉब्स के बारे में। जो सबसे ऊपर पहला नॉब है ना फ्रेंड्स, ये है टेम्परेचर का नॉब, यानी कि आप इस OTG को 100 से लेकर के 250 डिग्री सेल्सियस तक इसमें टेम्परेचर दे सकते हैं। सबसे कम जो टेम्परेचर है वो है 100 डिग्री और सबसे हाईएस्ट टेम्परेचर यानी कि मैक्सिमम है 250 डिग्री। और जिस भी टेम्परेचर पर आपको इसे सेट करना हो, बस नॉब को आपको रोटेट करना है। यहाँ पर एक मार्क है, जहां पर भी आप इस मार्क को आगे सेट करेंगे ये उसी हिसाब से उतने ही डिग्री पर सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से फ्रेंड्स देखिए, अगर आपको cake बेक करना है तो सभी जानते हैं कि cake 180 डिग्री पर बेक होता है, तो आप इस नॉब को रोटेट करके 180 के बिल्कुल आगे लगा दीजिएगा तो आपका cake बेक हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आपको कुकीज वगैरह बनानी है तो वो भी 180 डिग्री पर ही बेक होती है। लेकिन मान लीजिए आपको pizza बनाना है, खारी बनानी है, पनीर टिक्का बनाना है, तो वो सारी चीजें 200 डिग्री पर बेक होती हैं, तो आप 200 डिग्री पर इसे सेट कर लीजिएगा। मेनली ज्यादातर लोगों को cake बेक करना होता है तो मैं आपको cake का ही ज्यादा फोकस करके बता रही हूँ। तो इस तरीके से आप differnt recipes का जो टेम्परेचर डिपेंड करता है उस हिसाब से इसको रोटेट करके सेट कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताती हूँ ये मिडिल वाली नॉब के बारे में। देखिए ये जो मार्क है ना फ्रेंड्स, जहां पर कुछ भी नहीं है, इसका मतलब है ये ऑफ है अभी। अब जब भी आप अपने OTG को खोलेंगे तो उसके अंदर आप देखेंगे कि नीचे की तरफ दो रॉड्स हैं, इसे हीटिंग रॉड्स कहते हैं, और ऐसे ही ऊपर की तरफ भी इसके दो हीटिंग रॉड्स हैं और इन्हीं की मदद से हमारी बेकिंग होती है। तो अब मैं आपको समझाती हूँ कि किस चीज में आपको ये रॉड्स ऑन करनी है और कैसे ऑन करनी है। तो देखिए अभी तो हमारा ये ऑफ कंडीशन में है। अब मान लीजिए मैं इसको रोटेट करके इस मार्क पर लाती हूँ, तो इस मार्क पर साइन देखिए, इस स्क्वायर बॉक्स में केवल ऊपर एक लाइन है, इसका मतलब इस मोड पर आपकी ऊपर की जो दो रॉड्स हैं वही ऑन रहेंगी, नीचे के रॉड्स ऑफ रहेंगी। अब जो हमारा नेक्स्ट मोड है उस पर नीचे एक लाइन है, इसका मतलब इस मोड पर नीचे वाली रॉड्स ऑन रहेंगी और ऊपर वाली रॉड्स ऑफ रहेंगी। जो हमारा नेक्स्ट मोड है फ्रेंड्स, उस पर दोनों तरफ लाइन का मार्क है, इसका मतलब इस मोड पर नीचे की भी रॉड ऑन रहेगी और ऊपर की भी रॉड ऑन रहेगी, चारों रॉड्स इसमें ऑन रहेंगी। अब जो हमारा नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स, मैं ठीक से थोड़ा नीचे करके दिखाती हूँ आपको। जो नीचे की तरफ है ना फ्रेंड्स अगला मार्क, उसमें आप देखिए नीचे एक रॉड है और एक एरो का निशान है, इसका मतलब इस मोड पर नीचे की रॉड्स ऑन रहेंगी और एरो का मतलब होता है रोटेसरी भी स्टार्ट रहेगा, यानी कि जो भी चीज आप इसके अंदर रखेंगे ग्रिलिंग करने के लिए रोटेसरी मूव होती रहेगी और नीचे की रॉड्स ऑन रहेगी। तो इस तरीके की चीजें आप होल चिकन को ग्रिल कर रहे हो तब जरूरत पड़ती है। इसी के साथ नेक्स्ट जो नॉब है फ्रेंड्स, उस बॉक्स में देखिए दोनों रॉड्स का निशान है और एक एरो का भी निशान है, यानी कि इसमें चारों रॉड्स ऑन रहेंगी और रोटेसरी भी स्टार्ट रहेगा। एंड लास्ट हमारा ये ब्लैंक है, यानी कि this is our ऑफ़ मोड। चलिए गाइज अब बात करते हैं हमारे इस लास्ट नॉब के बारे में। ये होता है हमारा टाइमर का नॉब। यहाँ पर जीरो से लेकर के सिक्सटी तक मार्किंग है, यानी कि एक टाइम में, यानी कि मैक्सिमम आप इसमें सिक्सटी मिनट का टाइमर दे सकते हो। तो जब ये जीरो पर है यानी कि ये बिल्कुल ऑफ है, जब आप इसे रोटेट करेंगे तो यानी कि इसमें टेन मिनट का टाइमर फिट हो गया है। जब भी आपको cake बेक करना हो ना फ्रेंड्स, तो आप इसके डोर को क्लोज करके टेन पर इसे लगा करके छोड़ दीजिएगा, तो इससे ये आपका जो OTG है वो प्री हीट हो जाएगा। और जब ये टाइमर खत्म हो जाएगा इस तरीके की साउंड आएगी, इसका मतलब है कि OTG जो है वो प्री हीट हो चुका है। तो 10 मिनट्स का टाइमर आपको देना हो तो आप 10 पर इसको ले आइएगा, 15 का देना हो तो आप 10 और 20 के सेंटर में इसे फिट कर दीजिएगा, 20 का देना हो तो पॉइंट के सामने ऐसे ही 30, ऐसे ही 40 एंड लास्ट 60 तक आप इसमें टाइमर दे सकते हो। ऐसा मैंने बताया फ्रेंड्स, जब आपकी चीज बेक हो जाएगी, टाइमर पूरा हो जाएगा इस तरीके की साउंड से, इसका मतलब है ये ऑटो कट ऑफ हो गया है, आपकी चीज रेडी है बाहर निकालने के लिए। मैं गाइज आपको बताती हूँ कि मान लीजिए इस OTG के अंदर आपको अपना cake बेक करना है, तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इसके हैंडल को खोलना होगा और ये जो आपकी अवन ट्रे है उसको मिडिल वाली रैक पर सेट करना होगा। आप हमेशा जब भी cake बेक करें मिडिल वाली रैक पर ही अपना cake बेक करें। इस तरीके से आपको इसे इंसर्ट कर देना होगा और इसको जो डोर है इसका, इसको क्लोज करना होगा। अब इसको हमें सबसे पहले फ्रेंड्स प्री हीट करना होगा। जब भी आपको cake बेक करना हो, आप अपने OTG को या जिस भी चीज में आप cake बना रहे हो उसको प्री हीट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आप प्री हीट नहीं करेंगे और डायरेक्ट cake का बैटर इसमें डालेंगे तो जो इंस्टेंट बेकिंग स्टार्ट होती है वो नहीं हो पाएगी। जितना भी बेकिंग powder, सोडा, खट्टी चीजों का रिएक्शन आपने इसके अंदर करके डाला है वो वैसा ही पड़ा रहेगा और OTG जब खुद गर्म होगा तब जाके आपकी बेकिंग स्टार्ट होगी। तो इसमें आपका टाइम भी वेस्ट होगा और बेकिंग भी अच्छी नहीं होगी। तो अगर आप वहीं पर cake बैटर बना करके गर्मा गर्म OTG के अंदर डालेंगे तो बेकिंग जो है उसी समय से स्टार्ट होगी और जितना भी बेकिंग powder, सोडा का रिएक्शन है वो इंस्टेंटली वर्क करेगा। तो सबसे पहले हमें अपने OTG को प्रीहीट करना होता है। तो प्रीहीट करने के लिए फ्रेंड्स आप 180 डिग्री पर नॉब को घुमाइए इस तरीके से। अब बारी आती है रॉड्स की। तो देखिए गाइस, प्रीहीट जब भी आपको करना हो अपने OTG को, सारी रॉड्स को ऑन करके ही आप हमेशा प्रीहीट कीजिएगा। इससे क्या होगा, पूरे ओवन में एक जैसा टेम्परेचर रहेगा और जिससे बेकिंग भी अच्छी होगी। तो सारी रॉड्स को ऑन करने के लिए आप इस मोड को इस तरीके से रोटेट करके उस बॉक्स पर ले आइएगा जिसके ऊपर और नीचे दोनों तरफ रॉड का निशान है। तो इसका मतलब अब चारों रॉड्स मेरी ऑन हो जाएंगी। अब बारी आती है टाइमर की। तो जब भी आपको कोई भी चीज बेक करने के लिए प्रीहीट करना हो तो 10 मिनट ठीक रहते हैं, मैक्सिमम है आपको प्रीहीट करने के लिए। 5 मिनट भी आप दे सकते हैं, बट 10 मिनट्स एक स्टैंडर्ड टाइमर है जिसमें कोई भी चीज अच्छे से बेक होती है। तो जैसे ही आप इस नॉब को 10 मिनट्स के आगे लाएंगे तो ये OTG स्टार्ट हो गया है प्रीहीट होना। जैसे ही 10 मिनट खत्म होंगे आपको बेल का साउंड आएगा और ये रेडी है फॉर द बेकिंग। अभी मैं आगे वीडियो में फ्रेंड्स आपको cake बेक करके भी सिखाऊंगी। इस बेकिंग रैक के ऊपर आप अपना cake बेक कर सकते हैं, कप cake बना सकते हैं, पेस्ट्री का बेस बना सकते हैं, जो भी चीज आपकी cake से रिलेटेड है वो आप कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जाली होती है ना फ्रेंड्स, उससे नीचे से टेम्परेचर इवनली मिलता है। जब भी आपकी फ्रेंड्स बेकिंग कंप्लीट हो जाए, आप इसे ओपन करके इस हैंडल की मदद से अपनी इस ट्रे को बाहर निकाल करके अपना cake टिन रिमूव कर सकते हैं या फिर इस पूरी अवन रैक को भी बाहर निकाल सकते हैं। इसी के साथ फ्रेंड्स ये आती है हमारी बेकिंग ट्रे। तो इसको भी आप मिडल रैक में रख करके इसके ऊपर कोई भी अपने बेकिंग का आइटम रख सकते हैं, पिज्जा बेक कर सकते हैं, आप इसमें खारी बना सकते हैं, टिक्का बना सकते हैं, कुकीज वगैरह बनानी हो तो डायरेक्ट इस बेकिंग ट्रे पर आप रख करके बेक कर सकते हैं। आफ्टर बेकिंग आप जब इसे खोलेंगे तो इसी की मदद से आपको इसे बाहर निकालना होगा, सो that ये आपके हाथ में ना जले, क्योंकि कोई भी चीज बेक होकर के काफी गर्म होती है और इस तरीके से आप इसे रिमूव कर सकते हैं। अब बारी आती है फ्रेंड्स इस रोटेसरी रॉड की। तो जब भी आपको कोई होल चिकन या कोई ऐसी चीज ग्रिल करनी है, जैसे कि पाइनएप्पल बड़ा पीस पूरा एक साथ ग्रिल करना है, तो आप इस स्क्रू को हटा करके उसके अंदर फिट कर लीजिएगा और फिर इस रोटेसरी हैंडल की मदद से ही आप इसे इंसर्ट कीजिएगा और जब आपकी चीज कुक हो जाए तब रिमूव करने के लिए आप इस हैंडल का ही इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि ये काफी गर्म हो जाती है तो आपके हाथ ना जले, इसके लिए हमारे सेफ्टी के लिए दिया गया है। अब मान लीजिए आपने इसके अंदर कुछ इंसर्ट किया है और आपको उसे कुक करना है, ग्रिल करना है, तो जस्ट आपको इस तरीके से इसे इंसर्ट करना है। यहाँ पर दो हुक्स दिए गए हैं फ्रेंड्स, उसके अंदर आपको इसे इस तरीके से सेट कर देना है और सेट करने के बाद आप इसे क्लोज कर दीजिएगा। अब आपको इसको रोटेट करके जो भी चीज आपको कुक करनी है तब आप उसके हिसाब का टाइम दे दीजिएगा। जो भी रॉड्स आपको ऑन करनी है, मान लीजिए दोनों ही रॉड्स आपको ऑन करके इसमें कुकिंग करनी है तो वो कर लीजिएगा और फिर यहाँ पर टाइमर लगा दीजिएगा। तो देखिए रोटेसरी रॉड जो है हमारी स्टार्ट हो गई है रोटेट होना और बहुत ही परफेक्ट टाइप की ग्रिलिंग इसमें होती है, क्योंकि ये 360 डिग्री रोटेट करके ही हमारी कुकिंग करता है। जब भी फ्रेंड्स आपकी ये जो भी चीज कुक हो रही है वो पूरी तरीके से कुक हो जाएगी और टाइमर जीरो पर आ जाएगा तो इस तरीके की साउंड आएगी। इसका मतलब अब आपकी चीज कुक हो गई है, आपको इस डोर को ओपन करना है और इसी रोटेसरी हैंडल की मदद से ही आपको इसे बाहर निकालना है, क्योंकि ये आफ्टर कुकिंग बहुत ज्यादा गर्म हो जाती है, तो ये सेफ्टी के लिए इस तरीके से देखिए बाहर आ जाएगी। तो चलिए गाइज, हमने इसकी सारी जानकारी, फंक्शन, फीचर देख लिए हैं। अब मैं आपको इसके अंदर कुछ डेमो recipes बना करके दिखाती हूँ, सो that आपको ये समझ में आ जाए कि ये OTG हमारा कितने काम का है। तो देखिए फ्रेंड्स, एक और जरूरी बात, OTG के अंदर बहुत सारे लोग कंफ्यूजन में रहते हैं कि कौन सा बर्तन यूज कर सकते हैं और कौन सा नहीं। तो देखिए OTG के अंदर आप इस तरीके का कोई भी एल्यूमिनियम का बर्तन किसी भी शेप का हो, अगर वो आपके OTG में फिट होता है तो आप उसमें बना सकते हैं। इसी तरीके से स्टील का भी अगर आपके पास कोई बर्तन है ना फ्रेंड्स, कोई कटोरा है, कोई ऐसा बर्तन है जिसमें आपका cake स्पॉन्ज उसी नाप का साइज का सही बने, तो आप ये स्टील भी यूज कर सकते हैं। और ये जो इस तरीके के नॉन स्टिक वाले आते हैं ना, अलग तरीके के, स्टफ़ जो cake के लिए आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। केवल प्लास्टिक को छोड़ करके आप कोई भी मेटल अपने OTG में यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए गाइज अब इस OTG में बनाते हैं cake. तो यहाँ पर मैंने देखिए ये नॉर्मल सा स्टील का ही बर्तन लिया है। इसके साइज का मैंने इसके अंदर एक पेपर कट करके लगाया है और थोड़े से ऑयल से उसे ग्रीस कर लेंगे। ऐसा करने से cake इजीली बाहर आएगा। अब अपने OTG पर जाएंगे और इसे सबसे पहले प्रीहीट होने के लिए रखेंगे। तो मैं ये ओवन रैक इसकी मिडिल रैक में इंसर्ट कर रही हूँ। cake जब भी बनाए मिडिल रैक में ही बनाए। और अब इसे बंद करके इसकी सेटिंग करेंगे। तो टेम्परेचर मैं 180 डिग्री पर सेट कर रही हूँ। प्रीहीट करने के लिए मैं दोनों रॉड्स को ऑन कर रही हूँ, ऊपर और नीचे की, और 10 मिनट का टाइमर मैंने इसमें लगा दिया है। अब यहाँ पर एक बाउल में मैं एक कप अपना घर का बना बेसिक premix ले रही हूँ फ्रेंड्स, अपने अगारो के measuring cup से। और अब इसी के हिसाब से मैं इसके अंदर दो टेबलस्पून ऑयल डालूंगी। और फ्रेंड्स ये जो Agaro के कप्स और स्पून का सेट है आप इसे परचेज कर सकते हैं। इसका Online Purchase link मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दिया है। अब आप जिस भी फ्लेवर का cake बना रहे हो उससे रिलेटेड फ्लेवर और कलर इसमें ऐड कर सकते हैं। और पानी से इसका स्मूथ सा बैटर बनाएंगे हम अपने Agaro के इस विस्कर से। इससे बहुत ही अच्छा बैटर बनता है और बैटर में कोई लम्स और गांठ भी नहीं रहती है। अब यहाँ पर मैं लगभग दो टीस्पून रेड कलर की चेरीज ऐड कर रही हूँ, आप स्किप भी कर सकते हैं। और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इस तैयार बैटर को हम डालेंगे अपने cake के बर्तन में। और फ्रेंड्स आपको मैं समझा सकूं कि इसके अंदर पेपर मोल्ड के अंदर भी कप cake बन जाते हैं, तो थोड़ा मैंने बैटर बचाया है और एक कप cake मोल्ड के अंदर डाल दिया है। अच्छे से इनको टैप कर देंगे। और अब हमारा प्रीहीट ओवन हो चुका है। इसके अंदर अब हम रैक को निकाल करके इन दोनों चीजों को सेट कर देंगे। और अब OTG को बंद करके हम थोड़ी सी सेटिंग को चेंज करेंगे। टेम्परेचर वही रहेगा 180 डिग्री, बट जो रॉड्स हैं उसमें हमें केवल अब नीचे के रॉड पर ही इसे सेट करना है, ऊपर की रॉड्स को ऑफ कर देना है। और टाइमर मैं दे रही हूँ 25 मिनट्स का। फ्रेंड्स जब भी आप cake बेक करें केवल नीचे की रॉड्स आपकी ऑन रहनी चाहिए, ऊपर की ऑफ। अगर आपने ऊपर की रॉड्स भी ऑन कर दी तो cake जो है आपका जल्दी से बेक हो जाएगा, ऊपर का क्रस्ट उसका पक जाएगा और जब नीचे से बैटर आना ऊपर स्टार्ट होगा तो आपका cake जो है वो क्रैक होके पूरा मतलब मेसी हो जाएगा और अच्छी बेकिंग नहीं होगी। तो नीचे की रॉड्स को ऑन करके हमेशा बेकिंग करें। और यहाँ पर देखिए मैंने आपको दिखा दिया है कि कितना बढ़िया तरीके से हमारा cake इसमें राइज हो रहा है। और जैसे ही टाइमर आपका कंप्लीट हो जाएगा आप इसे इस तरीके से हैंडल से बाहर निकाल लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत गर्म होता है तो हाथ से इसे टच बिल्कुल भी मत कीजिएगा। और यहाँ पर अब इसे हम ठंडा करेंगे और देखिए ठंडा हो चुका है हमारा कप cake भी और कितना लाजवाब बना है फ्रेंड्स। इसके ऊपर आप क्रीम से डेकोरेशन कर सकते हैं। और इसी तरीके से अभी मैं आपको cake स्पॉन्ज को भी बाहर निकाल करके दिखाती हूँ। और इसे बाहर निकालने के लिए फ्रेंड्स मैं Agaro का ही देखिए नाइफ यूज कर रही हूँ। बस हल्की सी साइड्स को स्क्रैच कर दीजिएगा और इसको फ्लिप कर दीजिएगा। ये देखिए कि कितने लाजवाब तरीके से बाहर आ गया है। बटर पेपर को रिमूव कर दीजिएगा और परफेक्ट स्पॉन्ज आपका रेडी हुआ है। अब आप इसे ऐसे टी टाइम सर्व कर सकते हैं या फिर इसकी लेयर्स को इस तरीके से कट करके इसकी आइसिंग करके इसे डेकोरेट भी कर सकते हैं।
और अंदर से इसका टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया बेक किया है इसने फ्रेंड्स, कहीं भी कोई कच्चापन या ओवर बेकिंग नहीं है। अगर आप इसकी क्रस्ट को हल्का कलर का देना चाहते हैं तो आप 20 मिनट के अंदर भी cake स्पॉन्ज रेडी कर सकते हैं। और चलिए मैं इसकी अंदर की भी लेयर को कट करके इसके अंदर का भी टेक्सचर आपको दिखाती हूँ। काफी सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी हमारा ये cake बना है। ये देखिए, इस cake को तो फ्रेंड्स आप यूं ही झटपट खा जाएंगे और चाहे आइसिंग करके खाना तो आप वैसे भी बना सकते हैं। चलिए cake तो हमारा OTG में बन गया, अब बनाते हैं pav bhaji के लड़ी pav अपने इस OTG. तो pav बनाने के लिए एक बाउल में मैंने आधा कप गुनगुना दूध लिया है और इसके अंदर दो टीस्पून डाल देंगे हम ड्राई एक्टिव ईस्ट और इसी के साथ दो टीस्पून डाल देंगे हम शुगर। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और ढक करके पाँच से दस मिनट तक रेस्ट होने छोड़ देंगे। दस मिनट के बाद आप देखेंगे कि ईस्ट जो है वो एक्टिवेट हो चुकी होगी। अब एक बाउल में अपनी मेजरमेंट के हिसाब से आप मैदा ले लीजिएगा। यहाँ पर मैं दो कप 250 ml वाले कप से मैदा ले रही हूँ। इसके अंदर टेस्ट के अनुसार हाफ टी स्पून आप सॉल्ट डाल दीजिएगा, अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा और इसके बीच में कैविटी बना करके ये जो ईस्ट का और दूध का मिक्सचर है वो हम डाल देंगे। गाइस यहाँ पर एक नोट करने वाली बात है, अगर आपकी ईस्ट इस तरीके से फ्रॉथी नहीं होगी ना तब आप आगे मत बढ़िएगा, क्योंकि आपकी जो ईस्ट है वो फिर अच्छी क्वालिटी की नहीं है, वो फर्मेंट नहीं हुई है। अब इस सारे मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जरूरत के हिसाब से इसमें थोड़ा सा दूध और डाल करके इसको बिल्कुल आटे से भी सॉफ्ट टेक्सचर वाला गूंद लेंगे। ये थोड़ा सा फ्रेंड्स स्टिकी होता है ईस्ट की वजह से, बट आप हाथों में थोड़ा सा चिकना ऑयल या घी लगा करके इसको अच्छे से गूंदिएगा। आप इसे कट एंड फोल्ड करके अगर किसी स्लैब पे गूंदना चाहें तो वैसे गूंद लीजिएगा, बट आपको इसे बहुत ही सॉफ्ट तरीके से गूंदना है। जितना आप गूंदेंगे उतना ही परफेक्ट आपका pav बनेगा। तो यहाँ पर आटा तो मैंने अच्छे से गूंद लिया है। अब इसको रेस्ट करने के लिए रखेंगे। तो एक बाउल को मैंने अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया है। सेंटर में अपना ये गूंदा हुआ आटा हम इस तरीके से टक करके रखेंगे और अब इसे ढक करके लगभग तीन से चार घंटे तक आपको एक ऐसी जगह रखना है जहां पर थोड़ी सी गर्माहट हो। आप चाहें तो इन्वर्टर के स्टेबलाइजर या फ्रिज के स्टेबलाइजर के ऊपर भी रख सकते हैं। और देखिए दो घंटे के अंदर ही कितना बढ़िया सा हमारा जो ये मिक्सचर है वो फर्मेंट हुआ है। ये देखिए पंच मारने से किस तरीके से एयर रिलीज हुई है। इसी से हमारा pav जो है वो खूब जालीदार बनेगा। अच्छे से फिर से इसे गूंदेंगे। हल्का सा हाथों पे आप ऑयल लगा लीजिएगा क्योंकि ये थोड़ा सा स्टिकी होता है। और एक दो मिनट तक फिर मैं इसे गूंदूंगी। ये देखिए अब गूंदने के बाद मैं इसका एक लंबा सा लोफ बनाऊंगी क्योंकि मैं इससे छह pav बनाऊंगी तो वो बराबर मेजरमेंट के बने, इसलिए मैं चाकू की मदद से इनको कट कर रही हूँ। और यहाँ पर मैं Agaro का ही ये नाइफ यूज कर रही हूँ फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं इसके, तो आप चाहें परचेज करना तो कर सकते हैं। यहाँ पर एक स्क्वायर cake टिन के अंदर देखिए मैंने पेपर लगा करके अच्छे से ऑयल से ग्रीस किया है और एक एक पार्ट को अब हम रोल करके इस तरीके से टक करके इसके अंदर सेट करेंगे। ये देखिए जितना अच्छा गोल आप करेंगे उतना ही बढ़िया शेप का pav आपका बनेगा। ऐसे ही सभी को हम टक करके सेंटर में सेट कर लेते हैं। थोड़ा थोड़ा गैप्स देखिए मैंने सभी में छोड़ा है। और अब फिर से इसे ढक करके फ्रेंड्स पंद्रह मिनट तक हम छोड़ेंगे। तो यहाँ पर देखिए सारे pav जो है वो फूल करके अच्छे से अपनी स्पेस को कवर कर चुके हैं। अब pav हमारे सॉफ्ट बने, अच्छा सा कलर आए, उसके लिए मैं मिल्क से इसके ऊपर ब्रश की एक कोट कर रही हूँ।
और अब इसे जाएंगे हम अपने OTG में बेक करने। तो यहाँ पर मैंने OTG को 180 डिग्री प्रीहीट करके पहले से ही रखा हुआ है, सेम जैसे हमने cake के लिए किया था। और अब इस cake टिन को हम अपनी बेकिंग पैन के अंदर इंसर्ट करेंगे। टेम्परेचर हम 180 डिग्री ही रखेंगे। टाइमर मैंने यहाँ पर 25 मिनट रखा है और रॉड्स मैंने केवल नीचे की ही ऑन की हैं। और यहाँ पर देखिए कितने बढ़िया तरीके से हमारे pav जो है राइज हुए हैं पहले, और अब इनके ऊपर बहुत ही प्यारा एक गोल्डन ब्राउन कलर आ रहा है। और जैसे ही टाइमर आपका बंद होगा आप इसे बाहर निकाल लीजिएगा। ये देखिए बहुत ही लाजवाब pav बने हैं फ्रेंड्स। आप अगर कम कलर देना चाहते हैं तो आप 20 मिनट के लिए भी बेक कर सकते हैं, लेकिन pav अभी फ्रेंड्स ऐसे ही रेडी नहीं है। इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल या बटर की एक ब्रशिंग करने के बाद आप हल्के से डैम क्लॉथ यानी कि हल्का सा टॉवल गीला कर लीजिएगा और उसे ढक करके इसे 10 से 15 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। और उसके बाद आपके pav एकदम परफेक्ट तरीके से रेडी हैं खाने के लिए। और यहाँ पर इसको ब्रेक करके दिखाती हूँ मैं इसके अंदर का जाला, ये देखिए बहुत ही लाजवाब और बहुत ही परफेक्ट हमारे pav बने हैं फ्रेंड्स। इनको बना करके आप जब चाहें अपने बच्चों को pav भाजी, बर्गर जो बनाना चाहें बना सकते हैं। ये देखिए, चलिए pav बन गए। अब मैं आपको बनाना सिखाती हूँ बच्चों का फेवरेट pizza बनाना इस OTG में। तो उसके लिए एक बाउल में मैंने आधा कप हल्का गुनगुना पानी लिया है, 2 चम्मच उसमें डाले हैं शुगर, साथ ही 2 टीस्पून डाल रही हूँ मैं ड्राई एक्टिव ईस्ट। इसे भी अच्छे से मिक्स करके 10 मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे ताकि ईस्ट जो है वो एक्टिवेट हो जाए। आप ईस्ट को दूध में भी एक्टिवेट कर सकते हैं, बट दोनों ही मेथड मैंने आपको बता दिए हैं। अब एक बाउल में मैं 2 कप ले रही हूँ maida, उसके अंदर हाफ टी स्पून डाला है मैंने सॉल्ट, और ईस्ट भी देखिए पानी में अच्छे से हमारी फर्मेंट हो गई है। ये देखिए झागदार इसकी कंसिस्टेंसी आ गई है। और अब जिस बाउल में हमने maida लिया था उसके सेंटर में थोड़ी सी कैविटी बनाएंगे और सारा मिक्सचर इसके अंदर डाल देंगे और ठीक पहले की तरह पानी या दूध की मदद से जैसे भी चाहें इसका एक सॉफ्ट सा आटा आपको गूंदना है। और ये स्टिकी होता है तो आप हाथों पे ऑयल अप्लाई कर लीजिएगा। और अब लगभग 10 से 15 मिनट तक हम इसे अच्छे से गूंदेंगे। जितना परफेक्ट आप गूंदेंगे उतने ही रिजल्ट आपको अच्छे मिलेंगे। अब इसे भी एक बर्तन में ऑयल लगा करके हम रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे लगभग 2 घंटे के लिए। और उसके बाद देखिए हमारा आटा कितना बढ़िया सा फर्मेंट हो चुका है और जितनी अच्छी फर्मेंटेशन हुई है ना फ्रेंड्स, pizza भी उतना ही लाजवाब बनेगा। अब इसे थोड़ा सा शेप देने के लिए मैंने अपने प्लेटफॉर्म पे थोड़ा सा ड्राई maida डस्ट किया है। हाथों से इसको रोल कर लेंगे, आप चाहें तो बेलन से भी रोल कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए बेक करने के लिए फ्रेंड्स मैं कोई भी बेकिंग ट्रे नहीं ले रही हूँ, सिंपली स्टील की मेरे घर की थाली है, उसके अंदर इसको रख करके हम अच्छे से स्प्रेड करेंगे। कॉर्नर पर थोड़ा सा मोटा हम छोड़ेंगे और अब एक फॉर्क से इसके अंदर प्रिक कर देंगे ताकि ये फूले नहीं। प्रिक करने के बाद फ्रेंड्स आप कोई भी pizza सॉस, pizza चटनी इसके ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर लीजिएगा। जितना अच्छे से स्प्रेड करेंगे उतना ही टेस्ट आपके pizza में आएगा। और इसके बाद इसके ऊपर थोड़ा सा प्रोसेस चीज या मोजरेला चीज जैसे भी आप चाहें अच्छे से इवनली स्प्रेड कर दीजिएगा। Pizza में बहुत सारी कलरफुल वेजिटेबल्स होती हैं, तो उसके लिए मैंने तो यहाँ पर टमाटर, शिमला मिर्ची और प्याज ही लिया है। आपके पास जो भी सीजनल सब्जी हो या जो भी आप अपने pizza में डालना चाहें आप वो ले सकते हैं।
और यहाँ पर देखिए परफेक्ट तरीके से मैंने थोड़ा सा डेकोरेट कर लिया है। मेरे पास गाइज यहाँ पर पनीर भी था मैरिनेट किया हुआ, तो वो भी मैं चार पांच पीसेस इसके ऊपर लगा देती हूँ। और अब फिर से इसके ऊपर थोड़ा सा चीज स्प्रेड कर लेंगे और थोड़ा सा ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स भी स्प्रिंकल कर देंगे। तो देखिए हमारा पिज्जा बेक होने के लिए रेडी है। अब आएंगे अपने OTG के पास। इसे मैंने पहले से ही फिर से 10 मिनट के लिए प्रीहीट किया हुआ है और मिडिल रैक में बेकिंग ट्रे के ऊपर इसे रख करके हम लगभग 25 मिनट तक बेक करेंगे। और पिज्जा की सेटिंग्स भी मैंने स्क्रीन पर दे दी हैं। तो अब वेट करेंगे 25 मिनट का। और ये देखिए कितना बढ़िया तरीके से हमारा पिज्जा जो है वो राइज हुआ है। और जैसे ही इसका अलार्म बजेगा हम इसे बाहर निकालेंगे। और लीजिए फ्रेंड्स, बच्चों की झटपट भूख मिटाने के लिए आपका पिज्जा घर का बना आपके OTG में रेडी है। अब इसे कट करके आप गर्मा-गर्म अपने घर में सर्व कर सकते हैं। और अभी मैं इसको कट करके इसके अंदर का टेक्सचर और इसके नीचे का क्रस्ट भी आपको दिखाऊंगी कि कितना बढ़िया बेक हुआ है हमारा ये पिज्जा। ये देखिए परफेक्ट टेक्सचर है फ्रेंड्स, इसके आगे तो डोमिनोज का पिज्जा भी फेल है। और ये देखिए, और बैक साइड से भी मैं आपको दिखाती हूँ इसकी क्रस्ट कितनी बढ़िया और क्रंची बनी है, ये देखिए। तो I hope guys जितने भी आपके मन में डाउट, जितने भी आपके मन में कंफ्यूजन थे OTG के परचेज और उसके यूजेज को लेकर के, वो आज इस वीडियो के जरिए दूर हो गए होंगे। और अब आप भी बेझिझक OTG को यूज कर सकते हैं। इसमें डिफरेंट टाइप्स की डिशेस अपनी फैमिली के लिए इजी तरीके से बना सकते हैं। तो अगर आप इस प्रोडक्ट को अपने घर लाना चाहते हैं, इसको यूज करना चाहते हैं, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका Online Purchase link दिया है और इसकी कॉस्ट है केवल फोर ट्रिपल नाइन। तो फटाफट जाकर क्लिक कीजिए और इसे घर ले आइए। तो जाते जाते फ्रेंड्स आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ लाइक शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा। इसी तरीके से और ज्यादा जानकारी के लिए हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.